नमस्कार दोस्तों इंडियन न्यूज में आपका स्वागत है तो दोस्तों राफेल फाइटर जेट को लेकर आ रही है बहुत बड़ी खुसकबरी और किस प्रकार से भारत ने राफेल की खरीदी में कर दी है देरी और इसका फायदा किसी अन्न देश ने उठा लिया है और अ अमेरिका और रूस के फाइटर जेटों को ना खरीद कर राफेल फाइटर जेट को चुना और जब से भारत ने राफेल फाइटर जेटों को खरीदा है तब से राफेल फाइटर जेट की जो लोग प्रियता है वो आसमान चुचुकी है और दोस्तों इतना ही नहीं जब से भारत ने 36 राफेल फाइटर जेट खरीदे हैं तब से फ्रांस को 200-500 की संख्या में राफेल फाइटर जेट के ओरडर मिल चुके हैं पर दोस्तो भारत के लिए पुरी बातिया है कि बायू सेना के लिए फाइटर जेट काफी जादा पसंद आया है परन्तु फिर भी भारत सर कि दिसंबर 2021 के अंदर फ्रांस और यूएए के बीच में 80 राफेल का सौधा हुआ था और आज इसी को लेकर बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आई है और फ्रांस की तरफ से ऐसी जानकारी दी गई है कि यूएए की तरफ से राफेल फाइटर जेट की डील की जो पहली क इस थी उसको फ्रांस को सौंप दिया गया है जिसके बाद में राफेल फाइटर जेट की जो पहली खेफ है उसको फ्रांस की तरफ से अब यूएए के लिए डिलेवर किया जाना है और दोस्तो भारत के लिए यह बहुत बड़ी और बुरी खबर इसलिए है क्योंकि यदि भारत और फ्रांस की बीच में है डिल हो जाती तो आज ये राफेल के एफ फोर बेरियंट यूँ यही ना जाकर भारत आ रहा होते और आज भारती वायू सेना की ताकत और बढ़ जाती और दोस्तो इसलिए भारत सरकार को अब भायू सेना के लिए नई फाइटर जेट खर काफी जादा नीचे की और गिरती जा रही है और एसी में अधी नई फाइटर जेट नहीं लिए गए तो आंगे चलकार भारत के लिए बहुत ही बड़े दोस्त परिणाम साबित हो सकते हैं खेर आप सभी के स्टोपिक पर क्या रहा है और क्या भारत सरकार की द्वारा जल स जल एमरेफे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके 114 नए फाइटर जेटनों को खरेदना चाहिए या फिर नहीं कमेंट वोक्स अंफीरा वस्ती जी का विडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहन वंदे मातरम